Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस आज है थर्टीएथ ऑफ नवंबर और अगर आज का दिन भी मैं काउंट कर लूं तो Pushpa 2 को थिएटर्स के अंदर रिलीज होने में सिर्फ और सिर्फ 6 दिन बचे हैं, मतलब कि बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा। तो अभी क्या लेटेस्ट रिपोर्ट है इंडिया में एडवांस बुकिंग ओपन, उसके अलावा बड़े रिकॉर्ड्स क्रिएट हो चुके हैं और क्या कुछ चल रहा है, सारी रिपोर्ट्स मैं आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि अब लाइक नहीं किया तो फिर कब किया, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको जल्दी से जल्दी देखने को मिले। तो गाइस यहां पर सबसे पहले मैं आपको अपडेट दूंगा इंडिया एडवांस बुकिंग की। सुनिएगा, online booking in Telangana will open tomorrow after 12 PM, यानी कि तेलंगाना के अंदर अभी दिन को 12 बजे के बाद बुकिंग को ओपन कर दिया जाएगा। For the first few hours ticket will be available exclusively, exclusively on the district app by, uh, Zomato. अब गाइस यहां पर मैं आपको बता दूं, uh, बोला जा रहा है एडवांस बुकिंग ओपन हो जाएगी और मैंने बोल रखा है फर्स्ट दिसंबर को। देखो, uh, ये जो आज एडवांस बुकिंग ओपन होगी ना दिन को 12 बजे के बाद, आप इसको ना लिमिटेड या लिमिटेड से थोड़ा सा ऊपर कह सकते हो। कल इसी टाइम तक मॉर्निंग तक आप कह सकते हो कि मैक्सिमम जगह पर एडवांस बुकिंग को ओपन कर दिया जाएगा। लेकिन, अ, जो हम वीडियो बनाते होते हैं एडवांस बुकिंग रिपोर्ट वाली रात को 8 से 9 बजे के बीच में, तो गाइस वो मैं आज देखूंगा कि अगर तो इंडिया में एडवांस बुकिंग ओपन होने के बाद रिपोर्ट आ गई कि कितने टिकट सोल्ड आउट, क्या सारा सीन है, तो मेरी वीडियो गाइस जरूर आएगी और मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि भाई साहब इतने टिकट सोल्ड आउट, यहां पे बुकिंग ओपन, इतने शोज फिलिंग फास्ट फुल, भाई मजा तो आने वाला है। इसके बाद गाइज मैं, अ, आपको बताता चलूं, बुक माई शो इंटरेस्ट हो चुकी है 1.3 मिलियन। ये मैं अभी आपको करंट लेटेस्ट डाटा दे रहा हूं, अपडेटेड डाटा। 1.3 मिलियन इंटरेस्ट हो चुके हैं एंड 2 मिलियन इंटरेस्ट हो चुके हैं पेटीएम के ऊपर। रिकॉर्ड क्रिएट हो चुका है 2 मिलियन इंटरेस्ट पेटीएम के ऊपर, 1.3 मिलियन इंटरेस्ट भाई साहब यहां पर हो चुके हैं, अम, बुक माई शो के ऊपर। और इन टोटल दोनों को अगर कैलकुलेट किया जाए तो कहीं ना कहीं ये बन जाता है 3.3 मिलियन। तो भाई हाइप यहां से चेक कर लो। एक डिस्ट्रीब्यूटर है ना, अ, और एक पेज भी है वो जिसकी मैं अक्सर बात करता हूँ कि साउथ में एक पेज है जो कि भाई हर एक ऑफिशियल अपडेट देते रहते हैं। तो उन्होंने गाइज ना कल एक बड़ी अच्छी बात बोली, मुझे अभी माइंड में आ गई तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। और इस बात से ना, या अगर मैं बोलूं तो Pushpa 2 से कल्कि के मेकर्स को कुछ सीखना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, देखो अब हर एक को पता है कि Pushpa 2 ने आना है, बच्चे बच्चे को पता है, बड़े को पता है, छोटे को पता है कि Pushpa 2 ने आना है, 5 तारीख को आना है, बड़ी फिल्म है, देखनी है। यानी कि ज्यादा ऑडियंस इस फिल्म के लिए एक्साइटेड है और हो सकता है वो डे 1 पे ही देखना प्रेफर करे। याद रखो कई मूवीज ऐसी होती हैं जिनके लिए पब्लिक एक्साइटेड तो होती है लेकिन पब्लिक वेट करती है रिव्यूज का। कुछ मूवीज ऐसी होती है जिनके लिए पब्लिक रिव्यूज का वेट नहीं करती, Pushpa 2 उनमें से एक है। और जिन मूवी का रिव्यू वेट नहीं करता ना, वो बहुत लिमिटेड मूवी लास्ट ईयर जैसे भाई साहब के जी एफ 2 आई थी, बाहुबली 2 के टाइम तो क्या ही रिव्यूज का टाइम था, लेकिन अब कि pushpa 2 ये ऐसी मूवीज है जिनके रिव्यूज मैं बोलूंगा कि बहुत कम ही सुने जाते हैं। पब्लिक कहती है बस हमें दिखाओ, बात खत्म। मतलब कि कितना बड़ा क्रेज है। उसके बाद भी भाई allu arjun इस फिल्म की प्रमोशन कर रहे हैं खुद। क्यों और क्या जरूरत थी? allu arjun को नहीं पता कि मेरी फिल्म की कोई भाई मुझे टेंशन नहीं है, इतनी हाइप है ये वो। कल मुंबई में प्रेस मीटिंग थी, डेली कहीं ना कहीं पहुंचे होते हैं, बात है ना इतनी बड़ी फिल्म पहुंचे होते हैं लेकिन प्रमोशन कर रहे हैं। और यहां पर भाई साहब कल्कि के मेकर्स ने बिल्कुल प्रमोशन नहीं किए। मुझे तो बड़ा दुख होता है गाइस उन पर लिटरली। तो यहां पर सीखना चाहिए कि अगर आपकी फिल्म की हाइप भी हो और आपको पता हो कि पब्लिक भाई साहब तबाही लाने वाली है और आप प्रमोशन कर रहे हो, तो भाई यहां पर तो सैल्यूट बिल्कुल 100% गाइस बनता है। खैर अगली अपडेट, मेरी फेवरेट अपडेट, और अब इसके बाद एक्चुअली में आपको तबाही नजर आने वाली है। कल जब मैंने गाइज लगभग मॉर्निंग 10 के आसपास आपको overseas updated advance booking report बताई थी और उसमें तो उसमें क्या बताया था कि भाई साहब हिंदी एडवांस बुकिंग ऑलमोस्ट 50 लाख की हो चुकी है, कल की बात कर रहा हूं। लेकिन कनाडा के अंदर सिनेप्लेक्स जो मेजर भाई साहब चेन है वहां पर हिंदी एडवांस बुकिंग ओपन ही नहीं हुई है। और आप मान लो कि भाई उस साइड पे, नॉर्थ अमेरिका वाली साइड पे आ, हिंदी मूवी, हिंदी एडवांस बुकिंग या हिंदी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जितनी होती है ना, उसका 40 टू 50% खाली इस सिनेप्लेक्स जो कनाडा के अंदर चेन है जो अभी बुकिंग ओपन नहीं हुई, जिसमें खाली 40 टू 50% बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस, इस चेन से होती है। तो ऑफिशियली कल लगभग शाम के टाइम मेकर्स ने अनाउंसमेंट कर दी थी कि भाई साहब कनाडा के अंदर भी Hindi advance booking officially open हो चुकी है, ना सिर्फ सिनेप्लेक्स चेन में बल्कि उसके अलावा भी। तो गाइस मैं आज अभी कुछ घंटे बाद जो रिपोर्ट आने वाली है उसमें कुछ बड़ा धमाका एक्सपेक्ट कर सकता हूं। ऑल्दो इतना जल्दी तो नहीं आता, कल कल तक हमें वेट करना पड़ेगा, लेकिन अभी मैं ये बोल सकता हूं कि जो नंबर्स आने वाले हैं ना ओवरसीज एडवांस बुकिंग के, वो या स्पेशली यूएसए की प्री सेल्स के, वो बड़े कमाल आने वाले हैं। तो उनको लेकर गाइज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो चुका हूं। इसके बाद गाइज मैंने रात को आपको अपडेट दी थी कि भाई साहब 12,000 स्क्रीन्स पर मेकर्स इस मूवी को रिलीज करने वाले हैं। माइथ्री मूवी मेकर्स ने कल मुंबई प्रेस मीट में ऑफिशियली कंफर्म किया, बट जो लेटेस्ट रिपोर्ट ऑफिशियल निकल कर आई है उसके अकॉर्डिंग 12,000 नहीं 12,500 प्लस, और ये 13,000 को क्रॉस कर सकती है। सारे वर्जन में आईमैक्स हमें देखने को मिलेगा, सारी लैंग्वेजेस में आईमैक्स होगा, ओवरसीज पूरे का पूरा आईमैक्स होगा। Biggest release in the history of Indian cinema. आप ये मान सकते हो कि ट्रिपल आर के बाद, ट्रिपल आर का मैं नाम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि ट्रिपल आर एक बहुत बड़ी रिलीज थी। ऑल्दो वो उस टाइम क्या ही सीन था, एस एस राजामौली के नाम थे, बस अब मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता। तो आप कह सकते हो कि भाई साहब ट्रिपल आर के बाद ये Pushpa 2 इंडिया की बिगेस्ट रिलीज है। आप बोलोगे कि सालार, भाई यूएसए में सालार आईमैक्स पर रिलीज नहीं हुई थी, बहुत सी प्रॉब्लम्स हो गई थी उसकी, तो मैं बात ही नहीं कर सकता। कल्कि भी बिगेस्ट रिलीज नहीं थी, कल्कि की भी कुछ प्रॉब्लम थी ओवरसीज में। उसके बाद देवरा तो बिगेस्ट रिलीज नहीं थी भाई साहब। के जी एफ टू का आप बोलोगे तो के जी एफ टू इंडिया में बड़ी रिलीज थी, ओवरसीज में बड़ी रिलीज उस लेवल की नहीं थी। यहाँ पर Pushpa 2 हर एंगल से one of the biggest release in the history of Indian cinema है। चाहे इंडिया की भी, यार इंडिया को तो छोड़ दो ना, ओवरसीज पूरे के पूरा गल्फ साइड भाई साहब, ऑस्ट्रेलिया नॉर्थ अमेरिका वाली साइड में अगर आईमैक्स चल रहा है तो भाई इंडिया तो छह लैंग्वेजेस है, तो, तो भाई डे वन 250 करोड़ नॉर्मल है। और इंटरेस्टिंग चीज क्या होती है, देखो लास्ट कई मूवीज आई ना इस साल की बात करूं तो कल्कि, गॉट, देवरा, कंगुआ, हर एक ना मूवी का डे वन का पोटेंशियल होता है। जैसे कल्कि आई तो सबने बोला कि 150 टू 180 करोड़ कर सकती है, किया उसने 190 करोड़। इसी तरह हर एक ने देवरा की प्रेडिक्शन दी, यानी कि पब्लिक प्रेडिक्शन देती है और मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन या तो 10-20 करोड़ उससे ज्यादा होती है या उससे कम होती है या उतनी होती है। यहां पर allu arjun की फिल्म Pushpa 2 के टाइम मैंने कल अपने ट्विटर पे ज्वाइन कर लिया करो, मजा आता है, वहां पे गपशप होती है। तो ट्विटर पे गाइस मैंने पोस्ट की कि भाई क्या लगता है पुष्पा डे वन में कितना करेगी, ज्यादा पब्लिक का आंसर 200 करोड़ प्लस था, कुछ 250 करोड़ प्लस भी बोल रहे हैं, लेकिन ज्यादा का आंसर 200 से 250 करोड़ का मिड था। मतलब कि पब्लिक भी ये मान रही है कि 200 करोड़ प्लस गाइस कहीं ना कहीं होने वाला है। इसके बाद थर्टीएथ नवंबर को इंडिया में एडवांस बुकिंग ओपन, यानी कि आज ओपन है, उसकी अपडेट मैं आपको जरूर दूंगा। लेकिन आप लोग मुझे बताओ एक्साइटेड हो या नहीं, फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने वाले, यानी क्या सीन है कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो पसंद लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अगली thanks for watching.